हे गाईस दिस इस प्रीती आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं Nobel Award 2019 के बारे में इसमें जो भी important questions होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में cover करेंगे जैसा कि अगर हम लोग बात करें Nobel Award की basic knowledge के बारे में तो आप सभी को पता है कि Nobel Award किस किस छेतर में दिया जाता है किस की याद में दिया जाता है आलफ्रेड नोबेल की याद में दिया जाता है उन्होंने डाइनामाइट का अविसकार किया था इसके अलामा आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं जितनी भी Nobel Award दिये गए हैं 2019 की घोशना हो चुकी है उसके बारे में तो आईए शुरू करते हैं टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं चाहूंगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रू क्लिक करें साथी साथ अगर आपको इस वीडियो की पीडियेश चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट study91.co.in पर विजिट कर सकते हैं और पीडियेश को डाउनलोड कर सकते हैं इसके अलाबा एक important announcement है आपके लिए कि आपके आसपास जो भी टेटी या फिर सी टेट, यूपी टेट किसी भी टेट के अगर class करते हैं या फिर वो exam देना चाहते हैं तो उनके लिए free classes available है हमारे चैनल पे वे डेली देख सकते हैं चले बात कर रहे हैं हम लोग Nobel Award के बारे में तो दो तीन important point जान लेते हैं जैसे इसकी शुरुवात कब हुई है Nobel Award देनी की सुरुवात हुई है 1901 में ये कितने सक्टर में दिया जाता है सांती के सक्टर में, साहित के छेतर में, भौतिक, रसायन और चिकित्सा तथा अर्थ सास्तर के छेतर में दिया जाता है, अब बात आती है कि Nobel Award किसकी तरफ से दिया जाता है, तो Shredis Academy of Science की तरफ से दिया जाता है Nobel Award, इसमें कुल 7,70,000 पौंड की राशी दी जाती है, एक important point कि ये है कि यहाँ पे हमने पढ़ा कि 1901 से Nobel Award दिया जाता है, लेकिन अर्थ सास्तर मे बात कर लेते हैं 2019 के बारे में कि 2019 में केमेस्ट्री या फिर रसायन का Nobel किसे मिला, तो यहाँ सम्मान अमेरिका के तीन विग्यानिक हैं, जान बी गुडेनिफ, इंगलेंड के हैं, एम स्टैनली विटिंगम, जापान के हैं, अकीरा योसिनो, तो अब याद कैसे करेंगे, त मेस्ट्री का, नोबेल किसे मिला है, जान अमेरिका, विटिंगम, बरकिंगम का पर हमारा इंगलेंड में हैं तो विटिंगम इंगलेंड याद करिए, अच्छा आपके मांड में क्वेस्चेन आ रहा होगा कि मैं इस तरह से आपको क्यों याद करें, बेसिकली यह जो मेरा पढ़ाने का परपज है कि आपको नोबेल अवार्ड इस तरीके से याद कराया जाए कि आप इसको भूलें ना, अदर्वाइस नोबेल अवार्ड के बारे में जैसे जैसे अपडेट होती हूँ, तो मैं करेंट अफ़ेर वाले वीडियो में देती ही रहती हूं आपको, ठी अमेरिका, बरकिंगम हमारा इंगलेंड में है, तो विटिंगम इंगलेंड के हैं और उसके बाद योशिनो, ठीक है, इस तरह के नाम कहां पे होते हैं, जापान में हैं, तो याद करिए जापान योशिनो, ये तीन साइन्टिस्ट हैं, तीन अलग-अलग जगहों से हैं, इ तीन वेग्यानिकों को केमेस्टरी का नॉबेल पुरसकार दिया गया अब बात आती है कि क्यूं दिया गया ये भी तो इंपोर्टेंट क्वेश्चेन है तो यह अवाड इनको दिया गया है लीथियम आयन बैटरी के विकास में महतपूर भूमिका निभाने के लिए लीथियम जान लेते हैं इस बैटरी की बारे में यह बैटरी बहुत सुरच्छित होती है और इसके साथ ही साथ बहुत ही हलकी होती है इसका रखरफाव भी काफी आसान होता है इसको विकास इसको बनाने की शुरुआत कि गई थी 1970 के दसक में जब तेल संकट आया था उस दवरान इस दिया गया है तीन वेग्यानिकों को जिने लीथियम आन बैटरी को डेवलप किया या फिर हम लोग एंपग्रेड किया है कौन कौन है तो यहां पे हैं जॉन अमेरिका बटिंगम इंग्लैंड एंड तीसरा है योशिनो जापान ठीक लीथियम आन बैटरी अब आपको याद हो गया होगा एक चीज़ और हम लोग यहां पर पढ़ लेते हैं कि 2018 में यह पुरस्कार किसे दिया गया था तो मैंने 2018 में बता था कि यह अर्नौल्ड स्मिथ और ग्रेगरी को दिया गया था अर्नौल्ड स्मिथ और ग्रेगरी को दिया गया था एंजाइम की छेतर में यह बंबी गंस्टन उनिवेस्टी में प्रोफेशर हैं बड़ा खतरनागी उनिवेस्टी लग रहा है ठीक है तो यहां पे यह इस उनिवेस्टी के प्रोफेशर हैं इसके साथ साथ यह नोबल अवर्ड पाने वाले सबसे उम्र दराज विजेता होंगे क्यों क्योंकि यह 97 ए इंग्लेंड के हैं इनको सूपर कंड़क्टर पर शोध इन्होंने सुरू किया और एक उच उर्जा से भरपूर तत्तो की खोज किया और उन्होंने इसका उप्योग कहां पर किया लीथियम बैटरी में एक उच प्रद्योग की या फिर हाई टेकनोलोजी कैथोड बनाने के लिए तो इनका भी युगदान हुआ ना लीथियम बैटरी वाले में उसके बाद है हमारा अकीरा योशिनो ये जापान के हैं और कैथोड के अधार पर अकीरा योशिनो ने और 1985 ने वैसाई करूप से पहली सच्छम लीथियम आयन बैटरी बनाया था तो अब ये था हमारा केमेस्ट्री का नोबेल पुरस कार नेक्सलाईट पहने से पहले मैं आपको एक बढ़ फिर से याद करा दूँ केमेस्ट्री का नोबेल आवार्ड दिया गया है लीथियम बैटरी के लिए ठीक है और किसे दिया गया है तो जॉन जो की अमेरिका के है बिटिंगम जो की इंगलैंड के है और योसिनो जो की जापान के है इनको दिया गया है chemistry का नोबेल, next है हमारा physics के छेतर में नोबेल पुरसकार किसे दिया गया है physics ठीक। सो से याद करें या सम्मान किसे दिया गया है जेम्स पीबल को ठीक है जेम्स पीबल मिशल मेयर और डीडियर क्वेलोच को ये तीन वैग्यानिक है केमेस्ट्री का भी तीन को दिया गया है और यहां पर फिजिक्स का भी तीन को दिया गया है किसलिए दिया है ब्रह्मांड विज्ञान पर नए सि सिध्धान्त रखने के लिए अवार्ड दिया गया है अगर हम लोग नए सिध्धान्त की बात करें क्योंकि आप से अब यहां पर देखे क्वेश्चन और ज्यादा ट्विश्ट कर सकता है क्या फिजिक्स का नोबिल पाने वाले वग्यानिक कौन है जिनको ब्रह्मान डियर क्वेलेज को यह दो वग्यानिक है जिन्होंने एक काम किया और एक वग्यानिक है जिन्होंने ब्रह्मान विज्ञान पर नया सिध्धान्त रखाया तो इसको याद रखेगा अब बात आती है कि ठीक है एक काम के लिए दो लोग लगे हैं तो आधा हिस्सा किसे अगर आप नॉर्मली भी देखें तो एक काम को दो लोग करते हैं और एक काम को आदमी अकेले करता है तो जाहिर से बात है हमें दोगी जगां तो डिवाइट करना होगा तो जेम्स पीबल्स को आधा हिस्सा मिल जाएगा वोट का और मिसल मेर तथा डीडिये क्वेलेच को जाल लेते हैं यहाँ पर कि यह लोग कहां से बिलॉंग करते हैं जेम्स पीबल्स तो जेम्स पीबल्स कहां के हैं अमेरिकी नागरिक है अभी हम लोगों ने याद किया था जॉन अमेरिका यहाँ पर आप याद करिए जेम्स अमेरिका तो यह कनडाई मूल के अमेरिकी पर काम किया है और इस काम को आधुनिक ब्रह्मांड विज्ञान का आधार माना जाता है फिर है हमारा मिशल मेयर मिशल मेयर कहां पर इनका जन्मुआ है स्विज्जलेंड में ठीक है मेयर जर ठीक है तो याद करिए मिशल मेयर स्विज्जलेंड मिशल स्विज्जलेंड नहीं खोज किया यह जेनवा विश्विद्याले में कारे रहत हैं फिर डीडियर डीडियर क्वेलेज भी इन्हों ने भी इसी ग्रह की खोज किया है और यह भी जेनवा विश्विद्याले के तो एक चीज तो है फिजिक्स में जो नोबेल अवार्ड दिया गया है इनमें दो खोज ह एक तो ब्रह्मांड विज्ञान का आधार मान कर खोज किया गया है, दूसरा एक नया ग्राख हो जा गया है, जो नया ग्राख हो जा गया है, इसको दो लोगों ने मिलकर किया है, मिशल मेयर और डेडियर क्वेलेज ने, मेयर क्वेलेज ने, ये दोनों सेजरलेंड से बिलॉं क्यों important है इसलिए क्यूंकि साल 2018 में जो hashtag meet you चल रहा था ना एक hashtag meet you जिसमें यॉन उत्पीडन के मामला चल रहा था इस घटना के कारण 2018 में साहित्य का नोबेल नहीं बटा था और इस बार 2018 और 19 दोनों का नोबेल पुरसकार घोसित कर दिया गया है 2018 के लिए साहित का नोबल दिया गया है लेखक है जो कि पोलेंड की है पॉलिस बोले तो पोलेंड की यह है ओल्गा टोकार के जुग काफी लोगों के माइंड में क्लिक कर रहा होगा कि यह नाम तो हम लोगों ने पहले सुना है हाँ इनी की रचना थी फ्लाइट्स इनी का एक उपन्यास था जिसे दिया गया था बुकर प्राइस 2018 का इसलिए आपको याद है उसके बाद है हमारा ऑस्ट्रेलिया ही लेखक है पीटर हैंड के याद कैसे करेंगे ऑस्ट्रेलिया अगर ग्लोब में देखे तो सबसे नीचे है ना तो याद के लिए पीट-पीट के न लेखक हैं इनको या पुरसकार नए पन में संबंदित लेखन और भासा में नविंतम एक सेकेंड थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है ऑस्ट्रेलिया ही ऑस्ट्रिया ही है यहाँ पर याद कर लेजिएगा यह कौन से लेखक है ऑस्ट्रिया के टिक ना कि ऑस्ट्रेलिय दिया के तो इसको थोड़ा सा चेंज गया अगर मैंने भी बोल दिया होगा तो लाख लोगों का कमेंट आ जाएगा कि हाँ दिकत है तो फिलाल हम लोग बात करते हैं पीटर हैं के कहां के हैं यह ऑस्ट्रिया के लेखक है और इनके लेखन में जो नया पन होता और भासा में जो नवीनतम प्रियोग होते हैं उनको इसके लिए नोबेल अवर्ट 2019 का दिया गया है फिर है 2018 को उलगा टोकारचुक को दिया गया है जिपी वूलोगा टोकारचुक को लेखका के सासास सामाजी कार्यकरता की भूमिका निभाने के लिए साल 2018 का नोबेल बुरसकार दिया गया है ये पोलेंड की पहली लेखिका है जिनको अपने काम के लिए नोबेल और बुकर प्राइज दोनों ही मिल चुका है अब हम लोग बात करेंगे चिकिस्सा के छेतर में तीन वेग्यानिकों के नाम की घोशना हुई है मतलब तीन वेग्यानिकों को दिया गया है नोबेल रूप से चिकिस्सा का नोबेल अवर्ड अच्छा इन्होंने किया क्या है तो कोसिकाओं के ऑक्सीजन ग्रहण पर इन्होंने काम किया है खोज के लिए इन्हें दिया जा रहा है इन्होंने कोसिकाओं के काम करने तरीके तथा आक्सीजन के उपलबदता के ग्रहण करने को ले करके नया खोच किया है जिसके लिए ने चिकित्सा का नोबेल दिया गया इनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं विलियम कहां है विलियम जी केलिन ये न्युव्याक में इनका जन्म हुआ था और ये ड्यूक इन्वेस्टी से एमडी की रिगरी होसिल किया है इसके लामा रेड क्लिफ की बात करें तो रेड क्लिफ आपको याद आया भारत और पाकिस्तान के बीच में जो रेखा है वो किसने खीचा है ये ब्रेटन के द्वारा यह रेखा खीचा गया तो जो रेड क्लिफ है ये कहां के होंगे ये इंग ज्यादा तर देखेंगे आप तो Nobel Award America England यहीं के वेगानिकों को मिलता है। इनकों Boston में Harvard University से Biologist में BA की डिगरी हासिल किया इन्होंने। तो बस इतना याद रखेगा विलियम अमेरिका के हैं, समिंजा भी अमेरिका के हैं, और रेड क्लिफ कहां के हैं, यह हैं England के। और इनको का Nobel पुरस्कार मिला है। तो आज के लिए बस इतना ही वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके साथ साथ मैंने आपको बता दिया कि जो भी आज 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 पास TET की तैरी करने वाले हैं, आप उन्हें बता तो आज कि लिए सितने ही, thank you friends, thank you so much